Deepika Padukone का नाम आज Bollywood की टॉप एक्ट्रेस की लिस्ट में शुमार है। उन्होंने कई सुपरहिट फिल्मों में काम किया है और सिर्फ Bollywood ही नहीं, एक्ट्रेस ने हॉलीवुड में भी अपना जलवा दिखाया है। एक्ट्रेस आज इंडस्ट्री की हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस भी है। लेकिन दीपिका ने यहां तक सफर इतना आसान नहीं रहा है। उन्होंने भी फिल्मों में आने से पहले काफी स्ट्रगल किया है। इस बात का खुलासा एक्ट्रेस ने खुद किया है। Deepika Padukone ने वोग को दिए इंटरव्यू में अपने स्ट्रगल के दिनों के बारे में बात की है। एक्ट्रेस ने बताया कि कैसे वे एक नए शहर में अकेले आई थीं और अपने बैग को लिए इधर-इधर भटकती रहती थीं। दीपिका ने बताया कि वे उस समय देर रात तक काम करती थीं और अपने suitcase को अपने साथ रख cab में हर जगह जाती थी। कई बार तो वे cab में ही सो जाती थी। एक्ट्रेस ने कहा कि मेरी मां इस बात को लेकर काफी परेशान रहती थीं कि मैं बस सेफली घर पहुंच जाऊं, लेकिन आज मैं जब उस सफर को देखती हूं तो मुझे लगता है कि वो बुरा नहीं था। तुमने यह किया और अपने दम पर किया। इस इंटरव्यू में दीपिका ने अपने और रणवीर सिंह की मैरिज लाइफ को लेकर भी बात की। उन्होंने बताया कि वे अपने पति रणवीर सिंह क्वालिटी टाइम स्पेंड करने को बहुत जरूरी समझती हैं। हमेशा अपने काम से वक्त निकालकर वे इसे एंजॉय करती हैं। कई बार वे ये महसूस करती हैं कि काम की वजह से उन्हें साथ में टाइम नहीं मिल पा रहा है। एक्ट्रेस ने कहा कि हमें एक साथ समय बिताना बहुत अच्छा लगता है, साथ ही हमें अपने परिवार के साथ टाइम स्पेंड करना पसंद करते हैं। वर्क फ्रंट की बात करें तो Deepika Padukone जल्द ही फिल्म फाइटर में नजर आने वाली है। इस फिल्म में वे ऋतिक रोशन के अपोजिट दिखाई देंगी। फिल्म अगले साल 26 जनवरी के मौके पर रिलीज होगी।